सोलन में शिवसेना हिंदुस्तान में प्रेस वार्ता का आयोजन किया। प्रेस वार्ता की अध्यक्षता राष्ट्रीय अध्यक्ष पवन कुमार गुप्ता ने की। उन्होंने कहा कि भाजपा करीबन साढ़े चार वर्षों से सत्ता में है और उनके पास पूर्ण बहुमत है, लेकिन उनके बावजूद भी उन्होंने अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण को लेकर कोई सकारात्मक कदम नहीं उठाए, जिसकी वजह से आज देश के सभी हिंदू बेहद खफा हैं। उन्होंने कहा कि जब एस सी एक्ट में अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोर्ट को बाईपास कर कानून लागू कर दिया गया तो उसी तर्ज पर उन्होंने राम मंदिर को लेकर कानून में बदलाव कर उसका निर्माण क्यों नहीं करवाया गया। इसका अर्थ है कि भाजपा राम मंदिर के मुद्दे को लेकर भारतवासियों की भावनाओं से खेलने का काम कर रही है। राष्ट्रीय अध्यक्ष पवन कुमार गुप्ता ने कहा कि भाजपा ने वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति तो बना दी, लेकिन उनके द्वारा दिखाए गए मार्ग पर वह दो कदम भी न चल सके। यही कारण है कि आज तक राम मंदिर का निर्माण नहीं हो पाया। वहीं उन्होंने कहा कि उद्धव ठाकरे चुनावों के समय में केवल वोटों की फसल काटने के लिए अयोध्या आए हैं, क्योंकि जब बाबरी मस्जिद को गिराया गया था तब जिन संगठनों को उसका जिम्मेदार ठहराया गया था वो उन्हें अपने साथ क्यों नहीं लाए, इसीलिए वह केवल ढोंग कर रहे हैं और उन्हें मंदिर से कोई लेना देना नहीं है।
देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की मूर्ति लगा करके ये साबित करने का प्रयास किया कि हम उनके आदर्शों और चिन्हों पे चलते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कि मूर्ति तो आपने लगा दी, उनका चित्र लगा दिया, चरित्र कब आपके सीने में आएगा? क्या आप उनके तरह साहस करके, जैसे सोमनाथ जी का मंदिर बनाया उन्होंने पूरे साहसपूर्ण, और उसी साहस के साथ क्या आप अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर बनाएँगे? क्या आप सत्ता का मोह छोड़ेंगे और भगवान श्री राम मंदिर के लिए सत्ता का त्याग करते हुए अध्यादेश ला करके या जिस भी ताकत से आप भगवान राम का मंदिर बनाएँगे? कि श्री उद्धव ठाकरे जी जब अयोध्या आए, उनके साथ 6 दिसंबर को जो हिंदू नेताओं ने, शिवसेना के कार्यकर्ताओं ने जो काम किया था 6 दिसंबर को बाबरी विध्वंस में, उनमें से एक भी हिंदू नेता या शिवसेना का कार्यकर्ता उनके साथ उपस्थित नहीं था। शिवसेना हिंदुस्तान ऐसा मानती है कि साढ़े चार साल उद्धव ठाकरे भी केंद्र की सरकार में थे, महाराष्ट्र की सरकार में थे, पूरी तरह वो भी भारतीय जनता पार्टी की तरह उदासीन रहे, सत्ता का आनंद लेते रहे। अब हिंदू समाज की भावनाओं को हवा देने के लिए और अपनी वोट की फसल काटने के लिए वो भी भाजपा के पीछे पीछे अयोध्या चले आए। जन्म के बाद कभी भी बाला साहब ठाकरे और उनके खानदान का कोई व्यक्ति अयोध्या नहीं आया।